आखिरकार क्यों अपने जाने दुश्मन की आज तारीफ कर रही है दिल्ले के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवार केजरिवार ने क्यों दुश्मनी भुला कर बढ़ाया दोस्ती का हाथ दुश्मन बना दोस्त या फिर केजरिवार ने बदली है अपनी सोच कहते हैं कि राजनीती की मैदान में कभी कोई किसी का दुश्मन जिंदिगी भर नहीं होता और ये बात दिनली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवार पर बिलकुल सटीक बैठती है क्योंकि केजरिवार ने आज अपने दुश्मन नंबर वन को दोस्त बना लिया है और साथ ही केजरिवार ने ट्विटर पर अपने दुश्मन नंबर वन को दे दिया है ट्विटर पर एक प्यारा सा मेसिज क्या है ये पूरी खबर वो बताने से पहले जैसा कि मैं हमेशा आपसे गुजारिश करती हूँ मलिकारजुन के लिए ही किया है जिसे साफ है कि अपके जिवार ने अपनी दुश्मन पार्टी कॉंग्रेस को अपना दोस्त बना लिया है कॉंग्रेस के रास्ते अध्यक्ष मलिकरजुन खड़के आज पूरे 81 साल के हो गए है साथ ही आप और कॉंग्रेस की बीच की नई नई दोस्ती को आगे भी मजबूती से जारी रखने के संकेति हैं अपने ट्वीट में दिल्ली के सीम के जिर्वाल ने मलिकारजुन के लिए लंबे और स्वस्त जीवन की कामना भी की है आपको बता देखिए एक वक्त था जब अर्विन केजरिवाल की आप और कॉंग्रेस के बीच में अध्यादेश को लेकर काफी जगड़ा हुआ था कॉंग्रेस पार्टी बीजबी से जादा आम आदमी पार्टी की दुश्मन मन गई थी लेकिन देखिए आज हालात बिल्कुल बदल गए है अब उसी आम आदमी पार्टी के मुख्या अर्विन केजरिवाल आज कॉंग्रेस पार्टी के नेता को उनकी जनम दिन पर बधाई दे रहे हैं वैसे भी कुछ दिन पहले की बात है जब अर्विन केजरिवाल ने अध्यादेश के खिलाफ कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी से मिलने के लिए वक्त मांगा था लेकिन वो कॉंग्रस नेता मलिका अर्जुन ही थे जिन्होंने केजरिवार को राहुल कांदी से मिलने नहीं दिया था और आज उसी मलिका अर्जुन को केजरिवार जनम दिन की बधाई दे रहे हैं आपको बता दें कि ऐसा कहा जा रहा है कि हाली में हुई बैंगलूरू में विपक्षी दलोग की जो बैठक हुई थी उसमें कॉंग्रस ने ये वादा किया है कि वो अध्यादेश के खिलाफ आपका सादेगी और बीजेवी के खिलाफ ये लड़ाई लड़ेगी खैफ वक्त वक्त की बात है लगता है अब अरविन के इज़िवार और कॉंग्रस के बीच दोस्ती की नई शुरुआत हो चुकी है और ये शुरुआत काफी अच्छी है अरविन के इज़िवार ने मलिक अरजुन को जनम दिन की बढ़ाई देकर साफ कर दिया है कि हमारी ये दोस्ती लंबी चलेगी और दोनों मिलकर केंदर की सत्ता से बीजेवी को बेदखल करने का काम करेंगे फ़लाल आज के मारे इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको मारे ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और जैसे कि मैं हमेशा आपसे घुजारिश करती हूँ कि अगर आप हमारे चानल में नए है तो हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि राजनीती की बड़ी बड़ी खबरे हम आप तक यूही पहुचाते रहें